गुड मॉर्णिंग टु एवरिवन वायरिंग एस्टिमेशन कोष्टिंग अने कॉंट्राक्टिंग जहमा आपने चैप्टर नंबर एक विशे वाद करता हाता जहनु नाम हत्तु इलेक्ट्रिकल वायरिंग हवे चैप्टर नंबर एक मां आपने आगणना 20 बाग जोए हाता ते 20 बाग पईकी बिजो एक क्वेस्टन जे जीडियू मां पूछातो होईचे तो यानी पुन आपने चर्चा करी लेश्यू एक क्वेस्टन मां खास करीने ओनली खाली फिगर ड्रो करवानी पूछाती होई जे बनने फिगर होई ये बनने फिगर वीशे निया अपने आधना लेक्शेरमा चर्चा करी श्यू तो जे रीदे आपने ख्याल शे क्वे जे इंडक्षन मोटर होई इंडक्षन मोटर मां स्टार्टन आप्योग करवाम आप अवतो ख़ाचमानो ट्राय करतु होई छे पन इंडेक्शन मूटर होई एना जारे तम्हे ऑदकरो uda छोमा ही सब्सक्र सकरता सब्सक्राइद सप्सक्रीच करण्ट कलेक करवाने परी नामे क्यार एक इंडक्षन मोटनु जे वाइंडिंग होई ए वाइंडिंग शौट सर्कीट थावानी अने बड़ी जवानी संभावना र्याती होई छे तो ए जे सरु आतनो करण्ट होई जैने आपड़ी इलेक्ट्रिकल लेंग्वेज मां इन्रस करण्ट तरीक उडखवा मा आउतु होई कि जे सरु आतनो इन्रस करण्ट होई कि जे खुबज मैक्सिमम होई तो ए करण्टनू कंट्रोलिंग करवा माटे स्टाटन नों प्योग करवा मा आउतो होई छे स्टाटन नों काम सु होई तो ए जे तमारों मैक्सिमम करण्ट प्रथम आपने ख्याल हो जोई है कि इंडक्षन मोटन मां स्टार्टन ओप्योग क्याम करवा माँआवाँ छे सरु आतमा जे मैक्सिमम करण्ट होई कि जैने आपने इंद्रस करण कई शू एंद्रस करणनों कंट्रोलिंग करी सकाई छे अने स्टार्टन ना ओप्योग दी मदद्थी जैने इंद्रस करण्ट होई एक करणने आपने तीजा भागनों करी सकाई छे एले इंडक्षन मोटन ने तमे प्रोपलली औने सेफली रिते स्टार्टिंग करी सको छो तो यह आपने ब्या प्रकार्टना स्टार्टर जोई छे चू आगनना सेम माँवट् Amda तम्य श्टार्न ना प्रकार होई से माय तीमेड़ भी अचे जमके DOL स्टाटर होई, डायरेक ओनलाइन स्टाटर, त्यार पची स्टार डेल्टा स्टाटर होई, अने ACY ओटोमेटिक स्टाटर पन होई तो अलग अलग प्रकानना स्टाटर होई सके छे, ये स्टाटर न उप्यों केवी रिते थाई, यानी एप्लिकेशन उपर डिपेंड करतु होई छे तो यहां खास कही ने अपने बेया प्रकाना स्टाटर नी बाद करीशिऊ, DOL स्टाटर, एल्डेके डायरेक ओनलाइन स्टाटर, अने स्टार डेल्टा स्टाटर तो बनने स्टाटर ना डायाग्राम आपने जोवाना छे, कि इंडक्शन मोटर साथे, जारे आपने स्टाटर ने कनेक करी होई, तो स्टाटर ने कनेक करी आपची, एनो डायाग्राम करी रिते बनतो होई छे, ए डायाग्राम आपने ड्रो करवानों होई छे जिट्यू मा पन आ क्रेस्टन त्रण माग मा पूछा आतो है जैमा जे पन क्रेस्टन पूछाए यहां तमने ओनली फिगर ड्रो करवानू पूछा आतो है छे तो प्रथम आपने जोईशू यहां जोईश शकाए के 415 वाल्ट एटले के थ्री फेज माटेनू आपने आपने आपेलू छे के थ्री फेज एक इंडक्शन मोटर आपेली छे जे 5 वर्च पावर नी छे आई इंडक्शन मोटर माटे आपने डियो एल स्टार्टर नो वायरिंग डायाग्राम ड्रो करवानू छे तो कई री ते ड्रो करी सकाए आपने समझीशू तो सव प्रथम आपने ख्याल छे के थ्री फेज लाइन होई इटला माटे थ्री फेज लाइन माटे आर वाय अने बी त्रण फेज आवेला होई छे त्यार पाची थ्री फेज मोटर मापने एक वायर अर्थिंग तरीके ली देलो छे यहां तमने जोई सकाए जे डोटेल लाइन वड़े इंडिकेशन कर्यू छे एक अर्थिंग वायर ली दो छे होई त्रण फेज आपने आपीशू में स्विच माँ जाबना त्रण फेज अता आई यहां थी आर पसी वाय अने बी अहीं एक प्रकानी आपनी रोटरी स्विच मुखे ली छे आर इते ओन आप कर्वा माटे रोटरी स्विच मुखाव मावी से त्यार पसी हैं यहां फ्यूज मुखे ला से यह जोई शकाए सेप्टी पॉइंट ओफ यू फ्यूज मुखे ला से तो आर इते जे थ्रीफे सप्लायर से यह सप्लायर आपना यहां डियोवल स्टाटर मां पहुंची जासे हवे आपनने ख्याल से कि जो आपने करण नू मापन करू होई तो करण ना मापन माटे हम्मेशा ए मिटर नो वव्योग थाए और E-meter के आ जोड़वाँ मा आखये तो कोईपन वायर हुई एवायर्ण नी शिरिध मा जोड़वाँ मा आख Ł improvement एक फेज वायर एट लेके आर साथे आपणे ए मीटर ने कनेक करीुछे अनि जे वल्ट मीटर होई कि जे वल्टे दना मापन करवा माटे वपराई ए वल्ट मीटर कोईपन बे फेज वायर होई ए बनने फेज वायर नी एक रोस मा जोड़वा मा होई येलेके 2 y नी वच्चे जोडिये तो बन्ने वायर वच्चे नों वल्टेज आपणे जाणी शकाई तोहीं या बाकी ना जे बे फेज वायर हाता y अने b ये बन्ने साथे वल्ट मीटर जोडेलू छे ये मीटर अने वल्ट मीटर येनी मदत्ति आपने करण्ट अने वल्टेज नीजे वेल्ली होई तो ये बन्ने वेल्ली रूमापन करी शकाई तो ये शुदी पहच्चा पछी आपने डियोल स्टाटर बताई शें ये ये जोई शकाई आ रही ते हवे आपने तफावत खासे समझवानों से कर डियोल स्टाटर अने स्टाड एल्टा स्टाटर ये मन्ने माँ फर्क शू होई तो सव प्रथाम तो डियोल स्टाटर एल्लेके तमारू डायरेक्ट ओनलाइन स्टाटर होई डायरेक्ट ओनलाइन स्टाटर माँ शू होई जे पन तमारा फेजना टर्मिनल आवता होई इल्लेके जे फेजना त्रण टर्मिनल होई ये त्रण एक कनेक्शन डायरेक्ट स्टाटर माँ लिधा पच छी आपनी जे इंडक्शन मोटर होई ये induction motor ने direct तर्मिनल आपी देवारा से यह लग여 कि input मा पन तर्मिनल से और output मा पन तर्मिनल होई जारे star delta starter मा सुः होई तो star delta starter मा कई कारीते होई अझे आपने शमझेशू कि dual starter होई तो dual starter माँ जे आपना तर्मिनल हता R, Y, AIB तो त्रणे टर्मिनल डारेक्ली यहां इंडक्षन मोटर मां आपी देवानाचे जारे आपनुचे स्टार डेल्टा स्टार्टर होए स्टार डेल्टा मां सु होए यहां जो एक टर्मिनल होए आड नो तो आउटपुट मां यहां बै कनेक्शन जाए यहीते y नो 1 टर्मिनल होई तो output मा y ना 2 टर्मिनल जाए अने b नो 1 टर्मिनल होई तो output मा b ना 2 टर्मिनल जाए हवे याद बन्ने starter मा एक तोँ आपने तफावत जोयाना कनेक्शन नो के dual starter मा only single connection होई अने star delta starter मा double connection होई त्यार पच्छी आपने ये जोईसु के बनने मां थी कई स्टार्टर सारू होई त्यों कई सकाई कि आपनों जे डियोल स्टार्टर होई डारेक्ट ओनलाइन स्टार्टर ये स्टार्टर जे स्टार्टिंग करण्ट होई ये स्टार्टिंग करण ने उच्छू करी सकतू न थी इतले कि आज ये स्टार्टर होई कई जग्याई वप्राई तो सपोज जैम के कोई जग्याई वाटर पॉम्प आवेला होई त्यार पच्छी कन्वेयर बेल्ट होई फ्यान होई अथ्वा तो कोई सेंट्रिफ्यूगल पॉम्प होई तो ये जे प्रकानी डिवाईस होई कि जे डिवाईस मा करंट नी जे वैल्यू होई ये करंट नी वैल्यू पहला थी जे लिमीटिंग होई येलिके उच्छा करंणी जरूयाद परती होई यहां उचा करणनी जरुयाद पड़ती होई त्या करणनों लिमीटिंग करवानी जरुयाद नथी तो एवी जग्याए डियोल स्टार्टर नों उप्योग करवामा आउत होई छे परन्तु आपनों जे स्टार डेल्टा स्टार होई इस哈哈 radar starter स्वरूफाद नो मैक्सिमम करंड होई जने आपड़े इंद्रत करंड कहता आता तो एंद्रत करंड ने त्री जा बागनों करी ना खैँझे 10 aamp your current होई तो आपने पोटे 3 aamp झेँझेEs according ma जे short circuit थोवानी शंभावनाओ हती ये तमाम संभावनाओ आप राकानना स्टार्टर थी गटाडी सकाई से आपनने ख्याल से कि जार आपने इंडक्शन मोटर होई इंडक्शन मोटर ने आपने ओवन करी सु तो इंडक्शन मोटर पोते सप्लाई माथी मैक्सिमम करण पोते कलेक करवानों ट्राई कर से जो ये पोदे maximum current collect करे लेशे तो ए सम्माई induction motor बड़ी जवानी सम्पाव ना होई तो maximum current ये collect ना करे ए हेतू थी आपने star delta starter नो उप्योग करता होई ये छिए और star delta starter connect करे आपची ए करण ने आपने 30 भागनों करी सकाई छे तो आपने तफावज जोया के DOL मा only single connection होई input output मा जारे star delta मा input मा single connection होई और output मा double wire नी करता होई और ACY आपने जे DOL starter होई ए DOL starter जे इन्रस current होई ए इन्रस current ने पोटे उच्छू करी सकतू न थी इटला माटे ए starter नो उप्योग ए भी application मा थाई कि जे application मा जे पन current नी requirement होई ए current नी requirement अल्रेडी उची होई और जे star delta starter होई यान उप्योग यही जग्या है थाई कि जा maximum current पसार थतो होई तो आपने एक current ने minimize करी और ए one third portion नो करी सकाई छे तो हमें या जोईशू क्या रिते डिवर starter मा या single connection लिदा पची input मा आउटपूट मा पणे जरीते त्रणे connection जशे R Y और B नहीं या आपड़ी induction motor बतावे लिशे आरीते आपड़ी या induction motor बतावे लिशे ACY आपने safety point of view बात करिये तो safety मा आटे या ज़े आपनो अर्थ वायर होटो ये अर्थ वायर नों connection या करे लूँशे आरीते अर्थ वायर नों connection करे लूँशे या जो इसकाए कि जैने अर्थ वायर पन कई सकाए कि तमाम जग्याई आपने अर्थ वायर आपे लोँशे तो अर्थ वायर नी बोड़ी होई metal बोड़ी ये metal बोड़ी उपर करंट आवानी संभावना गटी जती होईचे तो आए डायाग्राम आपने जोयो dual starter माटे नों के जे खुबस त्रेल होँचे जे आपना त्रण फेज होई ये त्रण फेज माँज आपने connection लाईशे एक connection में स्वीच माँ पीशे में स्वीच माँथी आपने fuse connect करीशू त्यार पछी dual starter connect करवानू अने dual starter माँपने ख्याल छे कि input माँपने connection होई अने output माँपने connection होई यहले आपने safety provide करीशकाई तो जे रिते आपने dual starter जोई तो एज रिते से हम star delta starter नो डायाग्राम होई यहमा मात्रा फरकेटलो होई कि यहना जे connection होई input output ना एक connection यहाँ डबल थाई जेसे आरीदे आउटपूट ना connection यहमाथी डबल थाई जाई तो जोई शोवे आपने star delta माटे नो श्टार नो डायाग्राम तो आरीदे जेम आपने अगाव पन वाद करी हाती के त्रण फेज आपना R Y अने B अनि यानी साथे आपने एक अर्ठवार लेशु और यह त्रण जे फेज हता यह त्रण फेज नू आपनाई यहाथी main switch मा connection लेशु त्रहने फ्येज वायर माथी आर वायर ने बी माथी में स्वीच मां कनेक्षन त्यार पछे यह अपने अन आफ माटे रोटरी स्वीच मुखेली छे अने में स्वीच मां सेप्टी माटे यह फ्यूस कनेक करेला छे त्यार पसी जही ते वाद करी हती ए प्रमाणे ए मीटर ने वायर साथे सिरीद मा औने वल्ट मीटर ने कोई पंड बे फेज वायर साथे कनेक करवा मा आउतु होई छे नहीं याथी जह वायर करशे मेन स्टार माँ तो यहां जोई सकाए आपनू स्टार डेल्टा स्टार तो J इते है आपना कीदु हाथू केश टायर्ड एल्डा स्टाटरमा शू होए तो input मा जी एक कनेक्शन आउतु होए ये output मा बे वाएर नी करशे तो R इते input मा 3 वाएर आउता होता ह insane R y 2 ना तो output मा गोल 6 वाएर नी करशे तो या आपनने clear लिजोई सकाई कि यहां R ना बेवायर छे त्याई पसी Y ना बेवायर औने B फेज ना बेवायर औने नीचे आपनी यहां इंडेक्शन मोटर बतावे ली छे औने ACY जो अर्थिंग माटे आपने वाद करिए तो अर्थिंग माटे इन्याथी जे वायल लिदो होए इदर एक जग्याए आपने Mains वादमНmeye अर्थिंग करिए शू त्यार पचि स्टार्टर aan कनेक करिए शू अने अन्य आपनी Induction Motor मा कनेक करिए शू तमाम त्यादमीं पूर्ण पूर्णह था ही जैएल आपना अर्थिंग वायर ने आपने अर्थ करी देशु तो आ रिते जे आपने बंडे इंडेक्शन मोटर हुआ इंडेक्शन मोटर माटे सव प्रथाम आपने इंडेक्शन मोटर वीथ डियो एल स्टाटन नो डायाग्राम जोयो अनि त्यार पची इंडक्शन मोटर विथ स्टार डेल्टा स्टाटानों डायाग्राम जोयो तो बनने डायाग्राम माथी कोईपण एक डायाग्राम जिट्यूनी एक जम मा पूछा आतो है छे आपने खाली डायाग्राम ड्रो करवानों छे डायाग्राम ड्रो करवानों क्येश्चन तरण माइध माइख मा पुछा तो ही जि accepta1 पूर्ण करिया चीए पचीना लेक्चर मा आपने चैप्टर नंबर बेस्टार्ट करीशू तो चैप्टर नंबर एक मा आपने कूल लगबग 21 वीडियो बनाया चे तो तमाम वीडियो ने दरेक विद्यार थीए त्रणती चार वार जोवाना चे जेपन तमने एसाइमेंट आ लखवाना चे ए आंसर आपने जे रिते तमने मैं समझायू छे विडियो मा ए लेंग्वेज मा अने तमारी पोतानी मवलिक परिभाशा मा लखवाना चे जो कोई विद्यार थी ये प्रश्णा जवाब बुक मा थी कौपी करिया न लखे आशे तो ए एसाइमेंट आपने व वातने रिमाइड राक से साज तो आशा राखो 108 आधना लेक्षर मा अने चेपटर नंबर एक मा जे अपना 21 लेक्षर सम्झाया ये दरेक लेक्षर मा दरेक विद्यार्थी ये सानी तक आवे 야वल अवे तो पन कई पन डाउट होए तो ये विद्ध्यार्थी ये परसनली मामने कौल अथवातों मेसेथी पुछी सकवाचो थेंक्यू